मुंबई में आयोजित इंडिया केम 2024 में केंद्री स्वास्त मंत्री जेपी नड़ा मध्यप्रदेश की मुखमंत्री डॉक्टर मोहन यादो समीत केंद्र सरकार और अन्य राज्यों की प्रतिनिद्यों ने दीप रजिलन कर सम्मिलन का शुभारम किया मध्यप्रदेश के मुखमंत्री डॉक्टर मोहन यादो ने मुंबई में फिकी द्वारा आयोजित इंडिया केम 2024 शिखर सम्मिलन को सम्मुदित करते हुए कहा 2014 में भारत 11 नंबर के अर्थ व्यवस्ता थी और 2023 में भारत 5 वे नंबर पर आ गया मध्यप्रदेश के बीना में भारत पेट्रोलियम पेट्रो केमिकल 50 अजार करोड से अधिक की लागत की परियोजना कशले हनास हुआ है गेल इंडिया की भी एक पेट्रो केमिकल की परियोजना मंजूर होने जा रही है जिस प्रकार का यह समय चल रहा है और यह सची प्रधान मंद्री के नित्रोत में भारत में बहुत देशी एक तरह से योजना भी बनाई है और काम भी कर चालू किये है और यही कारणे के 2014 के बाद भारत कहां 11 नंबर के अर्थव्यवस्था पे था और यह 2023 आते आते भारत पांचवे नंबर पे आया है और जिस प्रकार से अलग-अलग प्रकार के सबने टार्गेट तै किये हैं खास करके मैं बढ़ेजना चाहूँ अब भुपेन भाई पटेल को गुजरात का आपने अपना रिकार्ड बताया है और हमारे सभी प्रदेशों को समान रूप से आगे बढ़ने के लिए यसस्वी प्रधान मंत्री लगातार प्रोप्साइद कर रहा है और जब से यसस्वी मानी मंत्री नड़ाजी बने हैं वो भी लगातार दोनों तरह से यदपी उनके पास हमारे लिए और आनंद है कि उनका हमारा अपना संबंध भी अलग प्रकार का है लेकिन विभाग के नाते से स्वास्थ मंत्रालाई भी और इस मंत्रालाई में भी समान रूप से महनत कर रहे हैं इसलिए मद्वदेश के लेकर के मैं कुछ बाते जरूर बताना चाहूंगा मदब्देश में आज हमारे अपने बीना में भारत पेट्रोकेमिकल्स की परियोजना पचास हजार करोड की सहधिक की लागत का है हमारे यसरसी प्रदान मंद्री ने भूमी पूजन किया है और इस पे हमने काम चालू किया है साथ ही साथ गेल इंडिया प्राइवेट लिमिटेट का वरत पेट्रोकेमिकल्स ये परियोजना एक और मंजिर होने जा रही है मुझे इस बात का गर्व है के लगवग साथ हजार करोड से ज़दा की ये परियोजना भी हमारे अबन आखरी चरण में पहुँची है पीठमपूर में देश में सबसे पहले सेज को स्थापित करने के लिए जहां 40 से ज़दा फार्मा एकाईया अपना काम कर रही है मुझे इस बात की प्रसनता है मद्व देश में 275 फार्मा यूनिट से स्थापिते प्रदेश में 160 से अधिक देशों को दवाय निर्यात हो रही है दवा निर्यात करने में मद्व देश का इस्थान चोथा है फार्मा एक्सपोर्ट में 8 गुना बडोतरी हुई है 2023 में 11,890 करोड की फार्मा प्रोडक्ट एक्सपोर्ट हुए है देश की टॉप फार्मा कंपनी में से 6 की यूनिट मद्व देश में इस्ताफित है प्रदेश में फार्मेसी और मेडिकल कॉलेजों की संक्या लगातार बढ़ती जा रही है वरतवान में 250 फार्मेसी और 35 मेडिकल कॉलेज अपना काम कर रहे है